दोस्तो नमस्कार अगर आपका डोग पिछले 5-7 दिन से खाना नहीं खा रहा है तो आपको क्या करना चाहिए देखिए खाना नहीं खाने के पिछे दो बड़े रीजन हो सकते हैं एक उसको कोई ना कोई बीमारी हो गई हो तो आप अपने नजदी की वैट से दिखाईए कोई बीमारी तो नहीं है अगर बीमारी है जैसे पारवो हुआ या कुछ भी हुआ कोई भी इंफेक्शन हुआ तो उसका अलग से इलाज होगा ये आप सब को पता है लेकिन आपने देखा आपने डोक कोई बीमारी आपको लग ही नहीं रही है उसके बावजूत खाना नहीं खा रहा है पिछले 5-7 दिन से तो पहले तो आप एक काम करें जो नॉर्मल आधारवो चीजे हैं उनको कम्पलीट कीजिए जैसे आप उसके डिवॉर्मिंग अगर नहीं करवाई है तो किसी भी अच्छी दवाजे से इजी पेट हो गया या फिर डौनटाल प्लस हो गया डौनटाल पप्पी हो गया छोटों में Easy Pet की सीरप आती है डोनटाल पप्पी सीरप आती है वो दीजिए 1 ml 1 kg बोड़ी वेट पर और बड़ों में जो आती है वो टेबलेट फोर्म में आती है 10 kg पर 1 टेबलेट दी जाती है यह आप सब को पता है और यह डिवार्मिंग अगर मालनो 2 धाई मेने हो गया है और खाना नहीं खा रहा है तो पहले डिवार्मिंग करवाईए उसके बाद लिवर्टोनिक दीजिए जैसे लिव 52 पेट आपको कोई सावी लिवर्टोनिक मार्केट में मिल जाए वो आप उसको 5-10 ml रूज दे सकते है यह एक आधारबू चीज हुई जो आपको करनी चाहिए उसके बाद एक ऐसा चमतकार मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ जो कि अगर सबता से भी खाना नहीं खा रहा है वो डोग खाना खाना सुरू कर देता है आपने इंजेक्शन लगबा लिए उसके बावजोर्द खाना नहीं खा रहा है वो भी सुरू कर देता है वो फोर्मूला क्या है फोर्मूले में आपको 3 चीज़े लेनी है नमर 1 चीज़े लेनी है आपको अजवाइन जी हाँ अजवाइन लेना है यह अजवाइन बहुत ज़्यदा जरूरी है मातर 5 ग्राम आप अजवाइन ले लीजिए नमर 2 पर आपको लेना है वो है सौफ हरी वाली सौफ आपको ईजिली मिल जाएगी सब जगे मिल जाएगी यह लीजिए नमर थ्री फर आपको लेना है आमला आमला जी हां आमले का भी पाउडर सौप को भी पीस करके पाउडर बना लीजिए और तीनो अजवाइन सौप और आमला तीनो का पाउडर पासमस ग्राम आप बना लीजिए उसके बाद आप उस powder को उबाहल करके ठंडा करके और अपने लोग को दे सकते हैं थोड़ा सा पानी एक चोटे से बहुने में थोड़ा सा पानी लीजे और जो आपने ये mix-up बनाया है पास-पास ग्राम का इस mix up को उस पानी में डाल दीजिए और पानी को boil होने के लिए रख दीजिए जब वो पानी आधा बज जाए उस समय नीचे उतार दीजिए और कपड़े से अच्छी तरीके से जान दीजिए अब ये पानी जो है वो किस के साथ देना है ये बहुत ज़्यादा important चीज़ है अब जो आपने पानी तयार किया ये जो पानी है वो पानी आप ठंडा करने के बाद पान्च से दस एमेल ज़्यादा क्या उसकता नहीं है पान्च से दस एमेल आप ये पानी ले ले लीजिए दिन में दो बार आपको देना है और इस दस एमेल पानी में आपको मिलानी है हिम पाईरीन जी हाँ दो एमेल हिम पाईरीन की जो मेडिशन आपको फोटो में दिख रही है ये मेडिशन आपको दो एमेल उसमें मिला देनी है दो एमेल मेडिशन दस बारा एमेल पानी पानी अगर उपर नीचे भी हुआ तो कोई दिखकर नहीं है अगर आप कम दे पाए या ज़्यादा दे दिया कोई नुकसान नहीं करेगा ये जो पानी मेंने आपको सोप वाला बताया उसको आप आराम से दे सकते हैं मातर दो ही दिन में आप देखेंगे कि आपको लोग बराबर खाने पिने लग गया है